आ गया है फेस्टिव सीजन और तयार है आटो मारकेट कई कंप्रिया नए प्रोड़क्ट्स लेकर आ रही हैं तो कई ला रही हैं लाजवाफ फीचर्स लेकिन आज हम बात करेंगे हाली में लॉंच हुई ट्रायम्ट की नई और सस्ती बाइक Scrambler 400X की वैसे तो कंप्रिय न इसे जुलाई में अन्वील कर दिया था लेकिन कीमत का खुलासा नहीं किया था अब फेस्टिव सीजन को भुनाने के लिए कंप्रिय न इस बाइक की कीमत से परदा उठा दिया है तो वीडियो में जानेंगे क्या है बाइक का प्राइज और किन बाइक से होगा इसका सीधा मुकाबला इस बाइक की शुरुआती X शोरूम की मत 2,63,000 रुपे है बात कर लें इंजिन की तो बाइक में आपको मिलता है 400cc का लिक्विड कूल सिंगल सिलिंडर इंजिन ये इंजिन 40PS की मैक्सिमम पावर और 37.5NM का मैक्सिमम टॉक जनरेट करता है इस बाइक में आपको मिलता है 6-speed gearbox और fuel tank मिलता है आपको 13 लीटर का अब ऑटो बाइक कीन दूसरी बाइक से भिड़ेगी और उनके इंजिन स्पेसिफिकेशन क्या है आईए जानते है पहली बाइक है Harley Davidson X440 इस बाइक में आपको 440cc का liquid cool engine मिलता है जो 27BHP की मैक्सिमम पावर और 38NM का maximum टॉक जनरेट करता है बाइक में मिलता है आपको 6-speed gearbox 13 लीटर की fuel tank capacity इस बाइक में आपको मिलता है dual channel ABS Harley की इस बाइक की शुरुवाती कीमत 2,4,000 रुपे है दूसरी बाइक है KTM 390 Adventure इसमें आपको मिलता है 333cc का liquid cool engine जो 43BHP की मैक्सिमम पावर और 37NM का टॉक जनरेट करता है बाइक में भी आपको 6 gearbox मिलते हैं साथ में fuel tank मिलता है 14.5 लीटर का इस बाइक की शुरुवाती कीमत है 2,81,000 रुपे तीसरी बाइक है ESD Scrambler इस बाइक में आपको 334cc का liquid cool engine मिलता है जो 28.7BHP की मैक्सिमम पावर और 28.2NM का टॉक जनरेट करता है बाइक में भी आपको 6 speed gearbox मिलते हैं fuel tank capacity है 12.5 लीटर की इस बाइक की शुरुवाती कीमत है 2,12,000 रुपे festive season में अगर आप बाइक खरीदने की सोच रहे हैं वो भी 400cc के अंडर में तो ये बाइक आपके लिए बहतर option हो सकती है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसे like और share करना ना भूले